वेलकम उस अगेन बच्चों इस वाले वीडियो में उन्हों क्वेस्टन वाटीन सॉल्व करेंगे एक्सरसाइट 12 एका तो सिंपल सा क्वेस्टन नमपर में आपको समझाया था ना बिना डियाग्राम के उसी तिर के सी यह भी आपको इक डियाग्राम बना कर बताया था वैसे के सबस्क्राइब कर बैसे करता हुं इसने बोल रहा है कि एक हमारे पास सरकल जिसमें दो कॉर्ट और इक डैमेटर जो है वह उन दोनों को क्या कर रहा आपस में बाइसेक्ट कर दे रहा है तो प्रूफ कीजब जो कॉर्ट सेन वह आपस में क्या है पैरलल है जैसा मैं आपक पस दोनों chords को मत बनाना ज्यादा पास बना दोगे न तो आपको थोड़ा से महां पर angle को समझाने में दिक्कत होगा इसलिए मैं थोड़ा से कोशिज करूँगा कि जो chords उनको दूर दूर बनाओ आईए मैं आपको इसको solve करना copy में सिखाता हूँ तो देखो यहां पर कुछ इ कर रहा है और हमारा जो आरे से उसको एफ पर यह वाली जो डाइमीटर वो बाइसे कर रही है यानि इधर और इधर हमारी जो हो जाएगी हमको यह प्रूफ करना है यह जो पीक्यों और आरस है आपस में दोनों parallel है तो parallel प्रूफ करने के लिए आप parallel का कोई सभी रूल उठा लाइन जाता है है ना किसी भी पॉइंट पर सरकल के तब क्या करता है वो कौड को बाइसेक्ट करता है तो अगर यह कौड बाइसेक्ट हो रहा है इसका मतलब है कि यह जो मेरी लाइन होगी वह परपेंडिकुलार लाइन ही होगी आप लोग इसको ऐसे लिखोगे कि मेरा ज को दिखें तो यह जो हमारी ओ भी जो लाइन थी वह इसको भी सेट कारी है इसका मकड़ा कि हमारा यहांगल इंगल बनायेगा आरस पर तो आल्सो रिकल भी पर यह 90 डिगुरी यह वह यह वाला ऐखी सब्सक्राइब और यह वह उठा लेंग आनगितने समय बिंदार में समय सब्सक्राइब में दाझना कि यहाँ पर हमारे के लाविप है हमेने नाम लिखें हो इसाता भी यह बहना कि दूमैं S F E ौ दोनों आपस में इसलिए आपस में इक्वल है तो अंगल को क्या कहा जाता है इन दोनों को कहा जाता है है अपने parallel line में पढ़ा है class 7 में ही कि दो parallel lines है उनको कोई भी अगर हमारे transversal cut करता है bisect करता है कुछी भी तरीके से तो वहाँ पर हमारे जो अंदर में एंगल बनेगा opposite side में इनको कहा जाता है alternate interior angle बाहर वाले opposite sides को बोलते है alternate exterior angle तो जो हमारे alternate interior angle होता है इक्वल कब होता है जब दो parallel lines होते है तो अगर यह आपस में equal हो रहा है इसका मदब कि PQ और RS क्या है आपस में parallel line ही है तो यहाँ पर आपर लिखोगे कि since क्या बलते है alternate interior angles alternate interior angles are equal alternate interior angles जो है मेरे आपस में equal है so इसलिए मेरे जो PQ और RS होगा वो parallel होगा तो PQ is parallel to RS बसके यही तो आपको प्रूफ करना था दोनों को parallel और कुछ को नहीं नहीं है आपकर मेन आपको यही करना था कि अगर आपने इसम दोनों alternate interior angles आपस में equal proof कर दिया तो PQ RS automatically हमारा आपस में parallel proof हो जाएगा आपर question 14 होता है complete I hope आप बहुत अच्छे समझ में आगी होगा कुछ भी डाउट हो Instagram, Telegram किसी के भी दूब आप मुझसे पूछ सकते हैं नहींगे नेक्स टो में हो तब तक लिए thank you for watching झालों other कि अनता है हुई चाण में जढ़ी ही पुरी हे फो हुई हाँ Tousड़ ए्सनी ए्स सबसे सकते हैं अजह फक्रोच शर वी जच्ट हो हुई है जश सकते हैं आप पक्रोच साया दिन सबसे स्बस़uks continuar जढे हैं आप裡面